देखिए ये क्वेश्चन है हमारा एग्जांपल नंबर 6.10। क्वेश्चन कह रहा है Kamla peddles stationary bicycle. देखिए एक स्टेशनरी बाईसाइकिल है जिसे कमला पैडल्स करने में लगी हुई है, ठीक है। The pedals of the bicycle are attached to a 100 ton coil of area 0.10 metre square. तो जो साइकिल, बाईसाइकिल का जो पैडल है ना, वो किसके साथ अटैच्ड है? एक coil के साथ अटैच्ड है। और उस coil में कितने टर्न है? 100 टर्न्स है। और coil का एरिया दे रखा है आपका 0.10 मीटर स्क्वायर। तो ये आपका एक coil है जिसमें टोटल कितने टर्न्स है? 100 टर्न्स है। एक टर्न, दो टर्न, तीन टर्न, इस तरीके से टोटल 100 टर्न्स है। और ये जो coil है ये किसके साथ अटैच है? बाईसाइकिल के पैडल के साथ अटैच है। और कमला क्या कर रही है? उससे पैडलिंग करने में लगी हुई है। तो जैसे जैसे उसे पैडलिंग करते रहेंगे तो ये coil भी क्या होता रहेगा? टर्न होता रहेगा, ठीक है। जैसे आपका ये coil है तो ये coil क्या कर रहा है? ऐसे टर्न कर रहा है इस तरीके से, ठीक है, विद पैडलिंग। तो इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्न्स जो दे रखे हैं वो है आपका 100, और जो coil का जो एरिया दे रखा है वो है आपका 0.10 मीटर स्क्वायर। देखो आगे क्वेश्चन में लिखा है the coil rotates at half a revolution per second. तो ये उसका फ्रीक्वेंसी दे रखा है। फ्रीक्वेंसी कितना दे रखा है? Half a revolution per second. Half revolution per second मतलब एक सेकंड में वो आधा रिवोल्यूशन कर रहा है। जैसे ये आपका coil है ना, तो वो एक सेकंड में ऐसे इस तरीके से हाफ रिवोल्यूशन कर रहा है, ये इसे हाफ रिवोल्यूशन बोलेंगे। और जब वो कंप्लीट रिवोल्यूशन में वो पूरा का पूरा, मतलब वन कंप्लीट रिवोल्यूशन में वो ये तो हाफ हुआ, फिर जब इस तरीके से वो और घूमेगा तो उसे कंप्लीट रिवोल्यूशन बोलेंगे, ठीक है। तो एक सेकंड में हाफ रिवोल्यूशन कर रहा है, ये उसका फ्रीक्वेंसी है, तो हम इसे लिख सकते हैं 0.5 revolution per second. And it is placed in a uniform magnetic field. इसे एक यूनिफॉर्म magnetic field में प्लेस कर रखा है। magnetic field आपका इतना टेस्ला दे रखा है, तो ये आपका magnetic field है 0.01 tesla, perpendicular to the axis of rotation of the coil. तो जो magnetic field है वो axis of rotation of the coil के परपेंडिकुलर है। तो जैसे ये उसका एक्सिस ऑफ रोटेशन होता है, जिसे, ठीक है, जिस एक्सिस के अबाउट ये क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, तो इस एक्सिस के परपेंडिकुलर आपका magnetic field है। जैसे यहां पे मान लो ये आपका नॉर्थ पोल है, ये आपका साउथ पोल है, ये आपका साउथ है, तो ऐसे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे जा रही है, ऐसे क्रॉस करते हुए। यहाँ पे ये magnetic field क्या है, यूनिफॉर्म है। अब देखिए ये जो coil है ना, यहाँ पे ऐसे रोटेट कर रहा है, तो अगर ये रोटेट कर रहा है तो इसका मैग्नेटिक फ्लक्स क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। लेकिन जब coil इस तरीके से हॉरिजॉन्टल होगा ना और मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसी होंगी, तो इस समय मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसे क्रॉस नहीं कर रही होंगी, तो इस समय इसका मैग्नेटिक फ्लक्स जीरो होगा। लेकिन जैसे ही वो ऐसे ऐसे इस तरीके से टर्न करना शुरू करेगा तो अब इसे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्रॉस करेंगे, फिर ऐसे में और ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्रॉस करेंगे। जब ये वर्टिकल हो जाएगा उस समय ज्यादा से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसे क्रॉस कर रही होंगी, तो इस समय इसका मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है, मैक्सिमम होता है, ठीक है। फिर जब वो इस तरीके से टर्न करेगी, टर्न करेगी, तो अब उसका मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीज होने लग जाएगा। तो यहां पे मैग्नेटिक फ्लक्स जीरो से मैक्सिमम भी हो रहा है और फिर मैक्सिमम से जीरो भी हो रहा है। तो मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने से इस coil में ईएमएफ इंड्यूस होने लग जाता है, ठीक है। तो अब देखो मैग्नेटिक फ्लक्स जीरो से मैक्सिमम हुआ, फिर मैक्सिमम से जीरो हुआ, तो आपका जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो भी आपका जीरो से मैक्सिमम होगा और फिर मैक्सिमम से जीरो भी होगा।
तो इसमें जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है उसे हम अल्टरनेटिंग ईएमएफ बोलते हैं, क्योंकि वो क्या हो रहा है, चेंज होने में लगा हुआ है, वो इंक्रीज भी कर रहा है, डिक्रीज भी कर रहा है। तो इसमें जो ईएमएफ इंड्यूस्ड होता है बच्चों, उसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका E is equal to N B A omega sine omega T. ये ओमेगा क्या है, ये आपकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी है, या इसे आप एंगुलर वेलोसिटी भी बोल सकते हो। एन का मतलब नंबर ऑफ टर्न्स हो गया, बी मैग्नेटिक फील्ड, ये एरिया है आपका, ठीक है, ये आपका टाइम है, ये आपका एंगल है, ठीक है। तो विद टाइम आपका जो ये इंड्यूस्ड ईएमएफ है ये चेंज होता रहता है। अब देखो बच्चों ये क्या चीज है आपका, देखो ये देखो इस फॉर्मूले को एक दूसरे तरीके से भी लिखा जाता है, E is equal to E naught sine omega T. और ये ई नॉट क्या है बच्चों, इसे मैक्सिमम इंड्यूस्ड ईएमएफ बोलते हैं या मैक्सिमम वोल्टेज बोलते हैं। देखो यहाँ पे हमें फाइंड क्या करना है, यहाँ पे कह रहा है what is the maximum voltage generated in the coil. हमें ये बताना है कि इसमें मैक्सिमम वोल्टेज कितना होगा। इसका जो वोल्टेज है वो इंक्रीज भी कर रहा है, डिक्रीज भी कर रहा है, ठीक है। तो इसी को क्या बोला जाता है, मैक्सिमम वोल्टेज बोला जाता है। और ये वाला जो वोल्टेज है ये तो विद टाइम क्या हो रहा है, चेंज होने में लगा हुआ है, इंक्रीज भी कर रहा है, डिक्रीज भी कर रहा है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है ना वो ये वाला फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं, E naught is equal to N B A omega. Omega क्या है, इसे बोला जाता है एंगुलर फ्रीक्वेंसी। तो एंगुलर फ्रीक्वेंसी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका टू पाई इंटू फ्रीक्वेंसी। तो इसकी जगह में हम ऐसे लिख सकते हैं, देखो एन बी ए, एंगुलर फ्रीक्वेंसी की जगह में हम लिखेंगे टू पाई इंटू फ्रीक्वेंसी। अब हमें जस्ट वैल्यू पुट करनी है, बाकी कुछ नहीं करना, ठीक है। तो ये आपका मैक्सिमम वोल्टेज है is equal to number of turns कितने दे रखे थे, हंड्रेड, मैग्नेटिक फील्ड आपका दे रखा था zero point zero one into area है इसका जीरो पॉइंट टेन मीटर स्क्वायर, ये टू इंटू पाई की वैल्यू है थ्री पॉइंट फोर्टीन इंटू फ्रीक्वेंसी कितना दे रखा था आपका zero point five revolution पर सेकेंड, जीरो पॉइंट फाइव। अब देखो अगर आप इसे सॉल्व करते हो तो सॉल्व करने पे आपको जो इसकी वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी zero point three one four voltage, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया।